हेलो एवरीवन, आज है 14 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vodafone Idea के बारे में। दस रुपए का शेयर है, बहुत ज़्यादा खबरें यहाँ पर देखने को मिल रही है, लेकिन साथ ही साथ एक ब्रोकरेज फर्म ने बहुत ही खराब कमेंट्री दी है Vodafone Idea को लेकर, चेताया है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो साढ़े दस रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है Vodafone Idea का। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Vodafone Idea में जहां शुरू हुआ था वहीं पहुंच चुका है। बीच में टूटा जरूर, साढ़े नौ तक गया, लेकिन वापस ग्यारह रुपए तक पहुंचा, लेकिन वापस अब ये टूट रहा है लगातार। एक साल में अगर देखा जाए तो पिछले एक साल में Vodafone Idea के शेयर में सोलह परसेंट का ग्रोथ है। देखो, जब भी तेजी आई थी भयंकर गिरावट आई थी, और ये गिरावट तब आया था जब कुमार मंगलम बिरला ने Vodafone Idea का चेयरमैन पद छोड़ा था और कहा था कि देखो इस कंपनी को बचाना मुश्किल है तब तक जब तक सरकार यहाँ पर कुछ इंटरवीन नहीं करती, तब तक जब तक सरकार यहाँ पर कुछ राहत नहीं देती। और तब उनके इस रेजिग्नेशन के चलते दस रुपए का शेयर पाँच रुपए पर आ गया था। लेकिन दोबारा जब ये कयास लगाए जाने लगे कि शायद सरकार इंटरवीन कर सकती है, सरकार थोड़ी बहुत हेल्प कर सकती है, शेयर में दोबारा बाउंस बैक आया देखने को मिल गया। लेकिन जब सरकार ने एक बहुत बड़ी इक्विटी खरीदे, ठीक है, जो कर्जा देखो टेलीकॉम डिपार्टमेंट को जो इंस्टॉलमेंट चुकाना था उसके बदले इन्होंने इक्विटी ली, क्योंकि कंपनी उस हालत में थी ही नहीं कि वो पाँच हज़ार करोड़ का इंस्टॉलमेंट चुका पाए। हालांकि हर साल पाँच हज़ार करोड़ रुपए इनको चुकाने हैं। तो जिसके चलते सरकार ने जब इतनी बड़ी इक्विटी ली तो शेयर टूटना लाजमी था और ये हुआ भी। अब दोबारा तेज़ी की, की तरफ बढ़ता हुआ नज़र आ ज़रूर रहा है, लेकिन इस पे भरोसा करना कितना मुश्किल है उसके बारे में भी बात करेंगे। एक और बड़ी खबर है कि Vodafone Idea जो है वो उनकी बातचीत चल रही है अपोलो ग्लोबल के साथ एक बिलियन डॉलर का फंड रेज को लेकर। देखो, अगर कंपनी को डेस्परेटली ज़रूरत है, देखो पैसा रेज करने की ज़रूरत है कंपनी को, और उन्होंने ऑलरेडी अनाउंस भी कर दिया था कि चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए कंपनी फंड रेज करेगी, जिनमें से चार हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए खुद कंपनी के जो प्रमोटर है वो इन्फ्यूज़ करेंगे यहाँ पर, और ऑलरेडी वो इन्फ्यूज़ कर रहे हैं, अनाउंसमेंट हो भी चुकी है। अब बाकी की जो फंड रेजिंग की बात है उसको लेकर कंपनी जो है वो इन्वेस्टर्स की तलाश में है। तकरीबन दस हज़ार करोड़ रुपए और कंपनी जुटाने वाली है, और इन्वेस्टमेंट में से एक इन्वेस्टमेंट को मतलब अगर देखा जाए तो अपोलो ग्लोबल है, जिनसे बातचीत अगेन आ नहीं गए हैं, जिनसे बातचीत चल रही है।
दूसरी एक बड़ी खबर आई है कि Vodafone Idea और भारती एयरटेल को लेकर गवर्नमेंट ने दो बाईस हज़ार करोड़ वर्थ की बैंक गारंटी यहाँ पर दी हुई है, जिनमें से स्पेसिफिकली मैं बात करूं तो आप देखिए the department of telecommunication has now confirm that it has release bank guarantees worth 15,000 crore to Vodafone Idea. 15,000 crore की bank guarantee department of telecommunication ने कंफर्म करी है ये, और 7,000 करोड़ रुपए एयरटेल को लेकर है ये। तो देखो यहाँ पर telco have to reportedly asked to refurnish bank guarantees of amount of equal to their next installment 13 months before the due date. तो बैंक गारंटी ये वगैरह देखो हर साल इनको पैसा चुकाना होता है कई सारा, तो उसको लेकर है ये। एक और बड़ी खबर, जैसे कि हमने पहले भी देखा कि इससे पहले जब फंड रेज किया गया था 4,500 करोड़ रुपए इन्फ्यूज किए गए थे, और तभी सरकार मतलब, अम, अम, तभी जो Vodafone Idea है वो और 10,000 करोड़ रुपए का फंड रेज करने वाले हैं। 4,500 करोड़ रुपए ऑलरेडी प्रमोटर ने यहाँ पर इन्फ्यूज करे हैं। लेकिन जो आज की सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि दिग्गज ब्रोकरेज फर्म है एमकी ग्लोबल। एमकी ग्लोबल ने Vodafone Idea में बेचने की सलाह दी है और 5 रुपए का टारगेट प्राइस रखा है। अब देखिए Emkay Global has sell call on Vodafone Idea with target price of 5 rupees. तो ये वाकई में अगर देखा जाए तो देखो 5 रुपए तक जाएगा कि नहीं, मेरे हिसाब से उतना नीचे नहीं जाएगा, लेकिन हाँ कंपनी में गिरावट तो आ सकती है। रीजंस कुछ सिंपल रीजन है। देखो मैं मानता हूं कि कंपनी को अभी डेस्परेटली पैसों की ज़रूरत है, प्रमोटर पैसा इन्फ्यूज़ कर रहे हैं। अभी पिछले लंबे समय से कंपनी कोशिश भी कर रही है कि भैया बाहर से ही सही लेकिन उनको पैसा मिल जाए, लेकिन अभी तक कोई कॉन्क्रीट डील हो नहीं पा रही है। 2 सालों में हमने कई ज़्यादा अफवाहें सुनी, कई ज़्यादा खबरें सुनी कि शायद ये प्लेयर खरीद सकता है, शायद ये खरीद सकता है। माइक्रोसॉफ्ट से लेकर गूगल तक का नाम यहाँ पर सामने आ गया, लेकिन फाइनली डील किसी के साथ हुई नहीं। अब फ्यूचर में किन के साथ होती है वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। Vodafone Idea large cap company ज़रूर है, 34,000 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, लेकिन वॉल्यूम देखें तो 13 करोड़ से भी ज़्यादा के है। बड़ी क्वांटिटी में शेयर इसके ट्रेड हो भी रहे हैं। और प्रमोटर को लेकर हम बातचीत करें उससे पहले अगर आप यहाँ पर एक नज़र करें तो according to money control user 24% लोग कह रहे हैं बेच दो और 76% लोग कह रहे हैं खरीदो। यहाँ पर कंपनी की जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो ये है कि कंपनी लॉस ज़्यादा कर रही है, लॉस ज़्यादा कर रही है कंपनी। 75,000 करोड़ का लॉस अगर कोई कंपनी एक ही साल में कर दे तो समझ सकते हो कि भैया किस हालत में है ये। उसके बाद भी 45,000 करोड़ का लॉस हुआ था इनको फाइनेंशियल ईयर 2021 में। इतना ही नहीं, अभी भी हर क्वार्टर में कंपनी 7 से 8,000 करोड़ का लॉस कर रही है। Vodafone Idea को लेकर देखें तो खरीदारी के सही मौके ही कहना है टिकर टैप का अगेन मेरा नहीं है ये कहना। और शेयर होल्डिंग की बात करें जो लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न निकल कर आई है उसके अकॉर्डिंग 75% जितनी होल्डिंग प्रमोटर के पास है, जो पहले 72% की थी। जैसे कि प्रमोटर ने इन्फ्यूज़ भी किया, प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पर बढ़ चुकी है।
म्यूचुअल फंड्स की बात करें तो 1.03% की होल्डिंग 1.42% पर आ चुकी है। डोमेस्टिक वालों ने बिकवाली करी है, 0.34% की होल्डिंग आ चुकी है 0.30। एफआईएस की बात करें तो 4.20% की होल्डिंग बिकवाली करी है, बहुत बड़ी, 4.20% की होल्डिंग 3.56 पर आ चुकी है। रिटेल और अदर्स की बात करें तो भैया बिकवाली हुई है 22.38% की जो होल्डिंग थी, थी रिटेल और अदर पार्टीज की, वो हो चुकी है 19.74% तक। और देखा जाए तो एक्चुअली में जो खरीदारी करी है वो रिटेल ने करी है। 5.49% की जो होल्डिंग थी वो 6.55% पर आई है। मतलब आपने और हमने खरीदारी करी है, अदर पार्टीज ने बड़ी बिकवाली करी हुई है यहाँ पर। देखिए Vodafone Idea को आने वाले समय में काफ़ी ज़्यादा फंड्स की ज़रूरत पड़ने भी वाली है। 5G spectrum भी आने वाले हैं भैया, उसके लिए उनको बिड करने के लिए भी पैसा चाहिए होगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि कंपनी के पास जो पैसा प्रमोटर ने इन्फ्यूज़ किया है, जो नया पैसा रेज करेंगे, हालांकि जो रेज करेंगे उसको लेकर कोई अपडेट तो अभी तक आई नहीं है, लेकिन जो इन्फ्यूज़ किया है वो ऑलरेडी खर्चे हो जाएंगे स्पेक्ट्रम और, और, और उन सब में, तो कंपनी को डेस्परेटली ज़रूरत पड़ेगी और ज़्यादा फंड्स की। और देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इनके सामने ये है कि जो कंपटीशन इनको रिलायंस जियो और एयरटेल से मिल रहा है, उनके सामने इनका टिकना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। कंपनी के जो सब्सक्राइबर है वो कम हो रहे हैं। डेफिनेटली इनके आरपूज बढ़ेंगे क्योंकि भैया प्राइस बढ़ाई है, प्राइसिंग बढ़ी है, जो प्लान्स वगैरह अगर आप देखो तो प्राइसिंग बढ़ी है, लेकिन सब्सक्राइबर कम हो रहे हैं इनके ग्रेजुअली। तो ये एक चिंता का विषय ज़रूर है। Vodafone Idea को लेकर मैं कहूँगा अभी खरीदारी के मौके नहीं है, लेकिन शेयर अगर आपको सात छः सात रुपए के आसपास मिले, सात रुपए के आसपास मिले तो वहाँ पर रिस्क लिया जा सकता है। काफ़ी लोग कहेंगे कि भैया सात रुपये तो कभी नहीं जाएगा, ठीक है भूल जाओ, ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन देखो अभी तक कोई अच्छी और कॉन्क्रीट खबरें नहीं आ रही है यहाँ पर, और कंपनी लगातार लॉसेस में है। अगर फंड रेज करती भी है कंपनी शॉर्ट टर्म के लिए अच्छी बात होगी, लेकिन कंपनी को end of the day profitable होना ज़रूरी है। और Vodafone Idea के ऊपर इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा कर्जा है कि अगर वो दस रुपये कमाते भी है तो भैया इनका कर्जा चुकाने में ही कंपनी लॉस में आ जाती है। तो प्रॉब्लम है इनके सामने और उससे बाहर कैसे निकलते हैं ये देखना होगा। और यही कहूँगा जल्दबाजी यहाँ पर मत करना, ये मत सोचना। देखो कोई भी न्यूज़ अगर आए ना तो उस न्यूज़ को ध्यान में रख के खरीदारी मत कर लेना, यहाँ पर कंफर्म करना कि भैया न्यूज़ सही है कि नहीं। गलत है तो, तो चलो ठीक है, लेकिन अगर सही भी है तो बाद में क्वेश्चन ये भी करना कि इस न्यूज़ का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा लॉन्ग टर्म में, ठीक है। तो यही मैं कहूँगा, कोई भी न्यूज़ आए एकदम से जाके खरीदारी करने मत लग जाना, न्यूज़ को वेरीफाई करना, क्योंकि अफवाहों का बाजार गर्म रहेगा इन जैसी कंपनियों में जो दिक्कत में होती है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vodafone Idea को लेकर आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.